Hello everyone, welcome back to my channel. तो पिछली वीडियो में हमने क्रॉप्स और उसके क्लासिफिकेशन के बारे में पढ़ा था। हालाँकि बॉटनिकल क्लासिफिकेशन रह गया था बस, बाकी ये on the basis of place of origin, according to life cycle, on the basis of season, based on economic purpose और बेस्ड ऑन स्पेसिफिक यूजेज, ये हमने कंप्लीट कर लिया था। आज हम पढ़ेंगे बॉटनिकल क्लासिफिकेशन के बारे में और जितने भी एक्स्ट्रा बाकी रहे हैं अदर क्लासिफिकेशन उसके बारे में। तो बॉटनिकल क्लासिफिकेशन ये काफ़ी विस्तृत है, फिर भी जो कृषि योग्य फसलें हैं जिनकी खेती की जाती है उनके आधार पर कुछ जो क्लासिफिकेशन है वो निम्न प्रकार से है। सबसे पहला है ग्रेमिनी फैमिली, जिसको पोएसी फैमिली के नाम से भी जाना जाता है। इसमें कौन सी क्रॉप को रखा गया है? सीरियल्स क्रॉप को, wheat, barley, rice, pearl millet, ज्वार, ठीक है, जितने भी सीरियल्स क्रॉप है सबको सी ग्रेमिनी में रखा गया है। बात करते हैं लेग्यूमिनेसी की। लेग्यूमिनेसी फैमिली को फेवेसी के नाम से भी जाना जाता है और इसमें पल्सेस क्रॉप को रखा गया है, जैसे ग्राम है, उर्दबीन है, मूंग बीन है, लूसर्न है और भी लेग्यूमिनेसी क्रॉप हैं, लेग्यूम क्रॉप जिनको इस फैमिली में रखा गया है। लेकिन जितने भी पल्सेस क्रॉप हैं वो सारी फसलें भी लेग्यूमिनेसी फैमिली में ऐड हैं। बात करें सोलेनेसी की, इसमें पोटैटो, ब्रिंजल, टमाटो और तम्बाकू इत्यादि को रखा गया है। चौथी फैमिली है क्रूसीफेरी फैमिली। इसमें किसको रखा गया है? मस्टर्ड को, राई को और लाई, तारा मीरा, गोभी इत्यादि जो सरसों वर्गीय फसलें उनको रखा है। मालवेसी, मालवेसी फैमिली में कॉटन, टिलिएसी फैमिली में जूट, कंपोजिटी फैमिली में सनफ्लावर को, लीनेसी फैमिली में लिनसीड को, चीनोपोडिएसी फैमिली में शुगर बीट को, यूफोरबिएसी में कास्टर को, अम्बेलीफेरी में कैरेट, फनल, क्यूमिन, कोरिएंडर, गाजर, सौंफ, धनी, जीरा, धनिया इत्यादि को किसमें रखा गया है? अम्बेली फैमिली में। कुकुरबिटेसी फैमिली में जैसे कद्दू वर्गीय फसलें हैं, कोल वर्गीय फसलें हैं, जैसे कद्दू हुआ, खीरा हुआ, ककड़ी हुई और तरबूज, खरबूज और बॉटल गार्ड, बिटर गार्ड, जितने भी फैम जो क्रॉप्स हैं उनको कुकुरबिटेसी फैमिली में रखा गया है। लिलिएसी में अनियन और गार्लिक को। अब बात करते हैं अगले क्लासिफिकेशन की, जो कि कृषि के विस्तार के आधार पर। सबसे पहला है गार्डन क्रॉप्स, बागान फसलें, जिनको एक छोटे क्षेत्रफल पे उगाया जाता है अपने घर के आसपास, अपने घरेलू यूजेस के लिए, जैसे किचन गार्डन हुआ, बैकयार्ड गार्डन हुआ, उसमें जो क्रॉप्स उगाई जाती हैं जैसे बैंगन है, प्याज है, ठीक है। बात करते हैं प्लांटेशन क्रॉप की। तो प्लांटेशन क्रॉप वे क्रॉप्स होती हैं जिनको एक बड़े क्षेत्रफल में उगाया जाता है, लेकिन इनकी जो सोइंग होती है वो बार-बार नहीं की जाती, ठीक है। जैसे कॉफ़ी है, कहवा है और चाय है, ठीक है। तीसरा है फील्ड क्रॉप्स। फील्ड क्रॉप्स में ये भी एक बड़े क्षेत्रफल पर उगाई जाती हैं ये फसलें, लेकिन ये सीजनल होती हैं, मौसमी फसलें होती हैं, जैसे गेहूँ है, रबी सीज़न की है, धान है, है ज्वार है, मक्का है, ठीक है। अब बात करते हैं बेस्ड ऑन agriculture importance, ठीक है, कृषि की उपयोगिता के आधार पर जो इम्पोर्टेंस है उसके आधार पर। तो सबसे पहला है फसल की जल मांग के आधार पर जो फसलों का वर्गीकरण है उसके बारे में पढ़ेंगे हम, ठीक है। पहला है अधिक पानी सहन करने वाली। अगर फील्ड में किसी भी प्रॉब्लम की वजह से या कोई सिचुएशन ऐसी बन जाती है कि खेत में पानी ज़्यादा भर जाता है, तो उस सिचुएशन में जो फसल है धान, उसको हम काफ़ी अच्छे से ग्रो कर सकते हैं, जो अधिक पानी भी सहन कर सकती है, ठीक है। अधिक सिंचाई चाहने वाली, मतलब इन फसलों में पानी की मात्रा कम चाहिए लेकिन इनकी जो क्वांटिटी है वो अधिक चाहिए, जैसे गन्ना है, आलू है और भी सब्जियां हैं, ठीक है। औसत सिंचाई चाहने वाली मक्का, जौ, जई, गेहूँ। कम सिंचाई चाहने वाली मटर, चना, बाजरा, कपास। सूखा सहन करने वाली जो कि डेजर्ट एरिया में या फिर जो राजस्थान वगैरह है वहाँ उगाई जाती हैं, जहाँ पानी की कम उपलब्धि है, मतलब पानी कम है वहाँ, तो मॉइस्चर कम है जिन फसलों, जिन सॉइल्स में, तो उन फसलों को उगाया जाता है, जैसे ज्वार है, बाजरा है, कपास है, ग्वार है, ठीक है। बात करें अगर साइज ऑफ सीड के अकॉर्डिंग, बीज के आकार के अनुसार कौन कौन सी क्रॉप्स हैं, तो छोटे बीज वाली, मध्यम बीज वाली और बड़े बीज वाली। जो छोटे बीज वाली क्रॉप्स होती हैं उनको वे कौन सी होती हैं, जिन फसलों के जो बीज होते हैं वो छोटे होते हैं, ठीक है। जैसे गोभी, बरसीम, सरसों, इनका बीज कैसा होता है, छोटा होता है। और जो बीज का आकार है बोने की गहराई को प्रभावित करता है। मोटे बीज वाले जो सीड होते हैं उनको अधिक गहराई पे और छोटे बीज वाले जो कम साइज होता है उनका, उनको कम गहराई पर नमी के संपर्क में बोए जाते हैं। मध्यम बीज वाली फसलें कौन सी होती हैं, जिनका जो बीज है वो मीडियम साइज का होता है, जैसे गेहूं है, जई है, जौ है, ज्वार है। बड़े बीज वाली फसलें, जिन फसलों का जो बीज है वो बड़ा होता है साइज में, कैसे, मक्का है, मटर है, ठीक है। अब बात करेंगे डेप्थ ऑफ रूट, जड़ों की गहराई के आधार पर। सबसे पहला है उथली जड़ वाली, ठीक है। इनमें कौन सी क्रॉप आती है, जैसे धान है, आलू है, तोरिया है, ठीक है, जिनकी जड़ ज़्यादा गहरी नहीं होती। सेकंड है मध्यम गहरी वाली, इसमें कौन सी आती है, गेहूँ, जौ, चना, लोबिया, ठीक है। अधिक गहरी जड़ वाली, जिनकी जड़ें गहरी होती हैं, गन्ना, अरहर, सूरजमुखी इत्यादि। और बात करें रूट्स पे जो नोडल्स पाए जाते हैं, जो कि वातावरणीय नाइट्रोजन को सॉइल में फिक्स कर लेते हैं, सॉइल में स्टोरेज कर लेते हैं, तो उसके आधार पर जड़ ग्रंथियों के आधार पर दो भागों में बांटा गया। पहला है लेग्यूम, सेकंड है नॉन लेग्यूम्स। लेग्यूम क्रॉप्स कौन सी हैं, जिन इनमें लेग्यूम्स क्रॉप में जितनी भी पल्सेस क्रॉप है उनको ऐड किया गया है, बस एक राजमा को छोड़ के। राजमा एक ऐसी आ, लेग्यूम क्रॉप है, एक ऐसी पल्सेस क्रॉप है जो कि नाइट्रोजन फिक्सेशन नहीं करती है। और भी लेग्यूम में और भी ऐड है, जैसे सनई है, वो भी लेग्यूमिनेसी फैमिली और लेग्यूम क्रॉप है। अदलनी जो लॉन्ग नॉन लेग्यूम्स है, ये क्या करती हैं, ये फसलें वातावरणीय नाइट्रोजन को फिक्स नहीं करती हैं, जैसे गेहूँ है, जौ, धान, मक्का। अब बात करें सोइल इरोजन के आधार पर, तो एक होती है इरोजन रेजिस्टेटिंग रेजिस्टिंग और सेकंड है इरोजन परमिटिंग। ये क्या करती हैं, इरोजन रेजिस्टिंग क्रॉप जो कि कटा मृदा कटाव को रोकती हैं, जो इरोजन होता है, जो मृदा क्षरण होता है उसको रोकती हैं, जैसे मूंग है, लोबिया, ये अपने वानस्पतिक ग्रोथ कर लेती हैं और रूट्स के द्वारा सॉइल को कैच करके रखती हैं। सेकंड है इरोजन परमिटिंग क्रॉप्स, ये इनकी वजह से जो मृदा क्षरण है वो उसमें वृद्धि होती है, ये सॉइल को पकड़ के नहीं रखती और इनके द्वारा मृदा कटाव में वृद्धि होती है, जैसे मक्का है, सरसों है, अरहर है। तो क्रॉप्स का क्लासिफिकेशन इतना ही है, यहाँ ये दोनों वीडियो में मैंने कंप्लीट कर दिया है। Thank you for watching.